अच्छी इधर से खोला मैं खोल जाए गाज जब से जिम बंद हुआ है तो हर फिटनेस फ्रीक का दिल तूड गया है अज घर पे जो होम वक आउट करके अच्छी बॉड़ी मेंटेन नहीं रहती तो मैं भी प्रे कर रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी जिम खुल जाए बट अभी तक कोई भी न्यूज नहीं आए कि जिम कब खुलेगा वल्कम बाक टो दा चानल एब्रिवन तो मैंने सोचा कि घर पे एक छोटा सा जिम सेट अप किया जाए अगर मैं अच्छे से वेट लिफ्टिंग नहीं करूंगा तो मेरे मसल्स भी खराब हो जाएंगे मैंने में चैनल पर अल्रड़ी एक वीडियो बना के रखा है कि आपके मसल्स क्यों खराब होते हैं तो एक बाद जरूर चेक आउट करियागा तो मैंने सोचा कम से कम पैसे में जिम का सेट अप घर पे कैसे किया जाए तो आज मैंने कुछ चीजे और करके रखी है तो आपको सारी चीजे दिखाऊंगा और उसका लिंक भी डिस्किप्शन में दे दूँगा तो अगर आप भी चाते कि आप घर पर एक छोटा सा जिम सेट अप करें जिससे आपके बेसिक वरकाउट्स हो जाए तो इस वीडियो का स्टार्डिंग से अंट तक जरूर देगे तो गाइस हमारे जिम का समान आगया अब इसको खोलेंगे चालो क्या चीज़े हैं अरे सब पताता हो पहले पता लें तो कैसे जिम सेट अप करना क्या क्या बेसिक चीज़े तो गाइस है मैं बहुत ताइम से और करके रगा था बट कुछ आई नहीं रहा था लॉकड़ चल रहा था आपको पता है पाट अवी धीरी धीर करके सारी च चीज़े आपके ऊपर है और आपको पूश अबार मेरे चाचो के पास और रेड़ी है तो ने मंगवाया ओके ठीक है अभी जो दूसरी चीज है वो है एक मल्टी परपस बेंच मंगवाया हुआ हूए बिकास थीन वन काम होना चाहिए जिसमें इंकलाइन डिकलाइन और फ् चुछ मंगाया है का एन रेजिस्टेंस बैंड मैंने अल्रेडी दिखा चुका है आपको वीडियो में तो अगर वो भी इंकलूट करना तो वो भी आप कर सकते बिकास रेजिस्टेंस बैंड से बहुत अच्छे सो वकाउट हो जाता है तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता ह अच्छा तुम खोलोगी सबसे पहले दिखा दो सबसे पहले मैं आपको पूशा पार दिखा रही हो तो यह है पुछाफ बार यह ऑप्शिनल अगर आपको चहिए मैं मुझे में मजा था इसलिए मैंने लिया हुआ है तो यह उप्शिनल है अभी इसको रगो साइड में ए उसके बाद है आपका चिनब बात यह मैं कल सुबह जाके इसको इंस्टॉल कराऊंगा विकास किसी को बुलाना पड़े का इंस्टॉल कराने के लिए तो यह भी काफी मजबूत है और बहुत अच्छे प्राइज में बिल गया था तो सारी चीजों का लिंक मैं करी है इन फ्यूचर कोई भी ब्राइं इसको अप्रोच करेंगी बुले यह अपना चीज अच्छे सा प्रमोट करती है और यह है मेरा बेंच जिसको मैंने अलरी है पोल दिया था विकास सानिटाइस करना जुरूरी था तो यह बेंच है बेंच को भी कैसे इंस्टॉल करते ह वह भी मैं आपको बताऊंगा एले खोल के देख लेते कि अगे चीज है और मैंने यह जो वेट्स है उसको नहीं खोला तो एक मिनिट का रुप जाओ रुप जाओ रुप जाओ तो इसमें काफी सारे वेट्स मैंने थर्टी केजी है कि आसपास वेट्स मंगाया हुआ था है तो यह प्लेट से कुछ पीवी सी के है मैंने जादा खर्चा इसमें किया नहीं है तो अप्रॉक्सीमेट दो हजार के आसपास आपको मिल जाएगा लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में देर हुआ तो इसके अंदर कुछ वेट्स है साथी में दो रॉड आए हुए एक कर सकता हुए और इसको भी खोल दो काया जल्दी से क्यों तो अचीत नहीं ऐसे हची है इधर से खुल लो मैं खोल दो अपरे इतने बार चीक रही हो तुम मास्क आए तुमारा अधे मेरे लिए अभी पी मास्क नहीं वणा हुआ है क्या है बास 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 कट हो गया एंद इ तो इसके पास कुछ टावल गलब्स है जिसे किया आप कर सकते है पसीना पोस सकते है साथ में डंबल्स के रॉट दिये हुए है बहुत बड़े है एक बैग भी दिया हुआ है पट यह सारी चीजे मेरे स्कीपिंग रोप भी है और यह आपके कुछ क्लिप्स दियो है तो टो साथिल में जो रिस्क एक्सरसाइस के लिए रहता है तो सारा कुछ आ गया है और इससे में अचा आपकाउट कर सकता है बहुत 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 है और वेट्स काफी रिजनेवल लगे मुझे इतने कम पैसे में ठीठा चीजे दे दिये तो चलिए अर जली से बेंच को इंस्टाल कर देते हैं विए वगाज बेंच में चालू करना चालू करना मुझे वकाउट करने के लिए मैं बहुत बेकरार था ता तो नहीं बाद वर्काउट करना है यह एक नया समाना है वाला उसके अंदर फॉल्ड़ में फिनस को एससे करके खोलो और से में निकाला और यह तुमने इन्वेंट किया है तुमने बनाया किया नहीं अच्छा है आ रहे हैं मार्केट में अच्छा है मेरे डंबल में एसेंबल कर दिया और बहुत महीनों बाद वर्काउट करने में बहुत मजा रहे हैं यही मेरे बेंच का सेटप करके देंगे और बाद में फिर चिन अब बार भी लगवाएंगे तो पहले बेंच का सेटप करके देंगे करवाते हैं विकाज उनको पता है कैसे कैसे बोल्डोल लगाना मुझे नहीं समझते हैं तीन महीने बाद मेरे मुझे बेंच मिला साथ में वेट्स मिला ताकि मैं अच्छा सभी थोड़ा फील लेके वर्काउट कर सकता हूं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है विकाज तीन महीने से वर्काउट हुआ ही नहीं यह जो बेंच है इसमें फ्लाट इंकलाइन डिकलाइन सारी चीज़े का वकाउट हो जाएगा तो मेरी बॉड़ी शायद फिर से शेप में आ जाएगी और मैंने पापा को बोला हुए है कि मेरा चिनप बार भी फिक्स करा तो पापा तो वकाउट करके भी बताऊंगा कि आप घर पे वकाउट कैसे कर सकते हैं मेरे स्टोर का टाइम कंप्लीट हुआ कोई क्लाइंट जादा आते नहीं है अभी घर जाने के लिए मैं बहुत जादा एक्साइट हूँ बिकास बहुत टाइम के वाद मुझे वेट लिफ्टिंग करने को मिलेगा एक जिम फ्रीक कें रिलेट की कितना मजा आता वकाउट करने में इतने दिन बॉड़ी वेट वकाउट और से रेजिस्टेंस बैंड करके मुझे वह मजा ही नहीं आ रहा था जब तक वेट से अच्छे से पुश नहीं करो तो तक पंप नहीं आता तब घर ज सब्सक्राइबर यह कमेंट कर रहे है कि मैं बहुत जारा लीन दिख रहा हूं मसल लॉस भी तो हो गया वकाउट जब तक वेट नहीं पड़ेगा तो मसल कैसे ग्रोगा एनिवेस अभी चलते घर और उसके बाद फिर वकाउट करते हैं चिनपार भी तो सेट करें नहाद हो क आज अच्छे से वकाउट होगा मैं बहुत जाद एक्साइटेड हूँ तो पहले मैं मॉबिलिटिक एक्सराइस करोंगा और पुशा पुशा पुशाब लगा के वाम अप करें अच्छे से वेट लिफ्टिंग करोंगा विकॉस तीन चार महीने होगे मैं वेट लिफ्टिं हो गई है और अभी अच्छा सा पुशाप्स करूंगा और पुशाप बार में भी पुशाप्स मानने में काफी मजा आ रहा है मैं तो बहुत जादा एक्साइटेड हूँ जो भी फिटनस प्री के वीडियो देख रहा है उसको भी मजा आएगा पुराने जिम के दिन याद मेरा पुशाप्स हो गया अब मैं करूँगा बेंच-प्रेथ आइनो बहुत कम एठ है बहुत दिन बाद बेंच प्रेस कर रहे हैं तो मैं कम-कम वेट से स्टार्ट करना जाता हूँ पहले मैं करूँगा इंक लाइंग दन फ्लाट बेंच प्रेस साथी मैं शोल्डर करूँगा मैं अचकल मिक्स वकाउट करने वाला हूँ बॉड़ यूस्टू नहीं है इस दिन एक काम करूँगा कि एक दिन में पूरा अपर बॉड़ी करूँगा दो-दो सेट से स्टार्ट करूँगा कम-कम वेट में ताकि बॉड़ी पेन ना हो और अगर आप लोग भी जिम सेटब करते हैं बहुत दिन बात वोग आउट करते है अब मैं करूंगा शोल्डर से मैं शोल्डर प्रेस कर सकता हूं अब मैं करूंगा बार्बल रोइंग तो मैंने डेडलेवड भी करी लिया अब कम वेट था लेकिन अभी फिलाल के लिए यही औक्षन है अब मैं आप लोग का सबसे फैवरेट वोग आउट करना वाला हूँ आइनो सब को आम्स करना बहुत पसंद है लेकिन एक चीज बतारों मुझे आम्स करने में कभी इंट्रेस्ट नहीं था लेकिन बहुत दिन से ट्रेन नहीं किया इसलिए आम्स आज करना पड़ेगा तो जैसे मैंने जो सेट अमंग आया हुए उसमें एक जिगजाग रॉड भी और भी यहां देखा बिके रहे हैं इट नहीं है था क्टी आज वहीं है एक दीजाट ख़िए उसमें टीन भी ख़री दैटस अब तरी यह लिग डिए व्यग धिजिए उसम्सक्राइब चैनल आव एल शेयन ए से आने न φान नेस्ट ओनार पीस